So hello everyone, welcome to the exam time. So भाई आज हम लोग बात करने वाले हैं BHU B.COM entrance के DETAILED SYLLABUS के बारे में। हर एक सब्जेक्ट के अलग-अलग वीडियोस तुम्हें मिलेंगी, DETAILED SYLLABUS जिसमें मैं बताऊंगा तुम्हें। फॉर एग्जाम्पल, अगर अकाउंट्स टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं तो उससे कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जहां से क्वेश्चंस बनते हैं, उसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे उस पर्टिकुलर वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं, हम्म, पर्टिकुलरली कह सकते हो अकाउंट्स के DETAILED SYLLABUS को तुम्हारे साथ डिस्कस करूंगा, वेटेज बताऊंगा, साथ ही साथ वो इंपॉर्टेंट टॉपिक जहां से क्वेश्चंस आते हैं उसके बारे में भी बात करूंगा। सो अगर आप हमारे चैनल पे नए हो, BHU के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या फिर CUCET के लिए प्रिपेयर करने वाले हो, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हमारे चैनल पे ऐसे वीडियोस पोस्ट होते रहते हैं। तो चलिए सबसे पहले एक मैं आपको चार्ट दिखा देता हूँ, अ, जिससे आपको क्लैरिटी हो जाए कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स जो हैं आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो ये रहा चार्ट BHU B.COM का, आई होप आपको दिख रहा होगा। टोटल यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे होंगे 11 सब्जेक्ट्स, ठीक है, 11 10 ही हैं, लेकिन यहाँ पे दो सब्जेक्ट्स अलग-अलग हैं। सो ये 10 सब्जेक्ट्स हैं जहाँ से क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में बनते हैं। Accountancy, economics, financial statement, money banking, business management, business organisation, business environment, financial market, maths, GK and current affair and computer. तो ये क्या है, हमारे टोटल 10 यूनिट है। ये दो एक ही है, कंसिडर करना इसे। तो हर एक यूनिट पे आपको मैं अलग से वीडियो दूंगा और तुम्हारा क्या काम होना चाहिए, मेरा एक सजेशन भी रहेगा यहाँ पे कि पतली सी नोटबुक लो, छोटी सी पतली सी आती है, ये तो चलो मेरे पास एक है यहाँ पे, एक डायरी टाइप की है, इतनी छोटी सी पतली सी जो आती है वो एक ले लो और उसमें हर एक सब्जेक्ट के सिलेबस को नोट डाउन कर दो। इससे ये होगा कि तुम्हें जब सिलेबस देखना होगा, तुम्हें अपने परफॉर्मेंस को मेजर करना होगा कि तुमने कितने चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए, कौन-कौन से टॉपिक रह गए हैं, तो उस टाइम तुम सिलेबस देख सकते हो और जैसे जैसे टॉपिक्स कंप्लीट होते जाएंगे तुम उसमें टिक लगा सकते हो। तो एक नोटबुक रेडी कर लो, उसमें सारे सिलेबस को नोट कर लेना। उससे पहले चाहो तो ये चार्ट भी बना सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं विद अकाउंटेंसी, और क्या है कैसे है उसके बारे में चर्चा करते हैं। ये रहा अकाउंटिंग। तो देखो सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा अकाउंटिंग के बारे में। अकाउंटिंग कह लो, अकाउंटेंसी कह लो, इससे नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो बनते हैं आपके BHU B.COM entrance exam में वो है 15 क्वेश्चन। अब एक चीज मैं देखो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले क्लियर करना चाहूंगा कि फ्यूचर में हो सकता है CUCET में BHU इंक्लूड हो जाए, चांसेस फुल है क्योंकि ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी और जो लिस्ट आया उसमें BHU भी है, लेकिन अभी तक BHU से इसके रिगार्डिंग कोई भी अपडेट नहीं आया। हाँ, भले ही तुम ये वीडियो अगर बाद में देख रहे हो 2-3 महीने बाद, तो हो सकता है उस टाइम BHU आ गया हो central universities common entrance exam में, लेकिन फिलहाल जब मैं ये वीडियो पोस्ट कर रहा हूँ अभी पर्टिकुलरली, अ, BHU का कोई भी अपडेट नहीं है CUCET को लेकर, लेकिन हाँ फुल चांसेस हैं कि BHU CUCET में इंटीग्रेट हो जाए।
तो अकाउंटिंग की अगर हम बात करें तो कुछ ऐसा आपको दिखेगा। सबसे पहले एक अकाउंटिंग एंड इंट्रोडक्शन एक बेसिक टॉपिक आता है जिसके अंदर आप अकाउंटिंग के बारे में पढ़ते हो, डबल एंट्री सिस्टम के बारे में पढ़ते हो, कुछ हिस्ट्री है अकाउंटिंग के रिगार्डिंग उसे हम लोग देखते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चंस कहीं ना कहीं बनते हैं। फिर मीनिंग क्या होता है अकाउंटिंग का, अकाउंटिंग स्कोप क्या है, कौन-कौन से एरिया में अकाउंटिंग ऑपरेट करता है उसके बारे में चर्चा करते हैं। फिर अकाउंटिंग कंसेप्ट्स, अकाउंटिंग कंसेप्ट्स हो गए, प्रिंसिपल्स हो गए, कन्वेंशंस हो गए, पॉस्टुलेट्स हो गए, इन सबसे भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। और पर्टिकुलरली अगर हम बात करें अपने कोर्स के, जो हमारे Exam Tym के थ्रू कोर्स करवाया जाता है, BHU B.COM entrance, Allahabad BCom entrance, even CUCET जो आने वाला है, तो उसमें हर एक टॉपिक के अलग से सेपरेट वीडियो होते हैं जिसमें आपको हर एक चीज़ बहुत ही बेहतरीन तरीके से करवाया जाता है in live as well as recorded classes. So आप चाहो तुम्हारे कोर्सेज में भी इनरोल हो सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे आता है अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। ये कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें एएस वगैरह जो तुम सुनते हो, S one, A S two, A S three, ये सारी चीज़ें सुनते हो, वो तुम्हें कहीं ना कहीं रटना होता है। एएस होता क्या है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री किसे डिनोट करता है, एएस फाइव किसका है, या फिर तुमसे पूछा जा सकता है डेप्रीसिएशन का कौन सा एएस है, गुडविल का कौन सा एएस है, एएस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, उसके बारे में यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है। सो नेक्स्ट आता है बेसिक अकाउंटिंग प्रोसीजर्स। प्रोसीजर में क्या आ जाएंगे सर, जर्नल एंट्री हो गया, अकाउंटिंग साइकिल देखा है ना, उसके बारे में यहाँ पे बात की जाती है। फिर तुम्हारे लेजर हो गए, छोटे छोटे क्वेश्चंस बनते हैं, ट्रायल बैलेंस से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, सब्सिडरी बुक से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सब्सिडरी बुक क्या होता है सर, जैसे कि परचेज बुक तुम्हारे हो गए, सेल्स बुक हो गए, सेल्स रिटर्न बुक हो गए, ठीक है, परचेज रिटर्न बुक हो गए। अगर सब्सिडरी बुक के बारे में बताऊं तो इसमें वही क्रेडिट गुड्स, जो भी गुड्स बेचे या खरीदे गए हो उधारी पे, मतलब उधारी इन द सेंस कि क्रेडिट पे, कैश रिलेटेड ट्रांजैक्शंस यहाँ रिकॉर्ड नहीं होते इसमें सब्सिडरी बुक में। तो इसके बारे में डिटेल हम लोग वीडियो लेक्चर्स में देखेंगे। फिर कैश बुक से क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में बनते हैं। कैपिटल एंड रिवेन्यू एक्सपेंडिचर्स जो होते हैं, आइटम्स जो होते हैं, आपसे पूछा जा सकता है कि कैपिटल इन चार ऑप्शन में से कैपिटल आइटम कौन सा है। सो इस चीज़ का ध्यान रखना। Contingent assets and contingent liability के बारे में पूछी जा सकती है। रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स में आपके एरर्स जो होते हैं उसके बारे में क्वेश्चंस बन सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ से प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कौन से चैप्टर से सर? बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट की मैं बात कर रहा हूँ। यहाँ से आपसे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी बनते हैं। डेप्रिसिएशन भी आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चंस बनते हैं। सो यहाँ पे जो भी मैं चीज़ें आपको लिखा रहा हूँ लिखते जाओ, ठीक है। न्यूमेरिकल प्रैक्टिकल दोनों ही सेम है। ऊपर जो भी मैंने आपको बताया मैक्सिमम से आपके थ्योरीज पूछे जाते हैं। क्या पूछे जाते हैं? थ्योरी पूछे जाते हैं। ये दो रहा आपका बैंक रिकंसिलिएशन, इससे प्रैक्टिकल न्यूमेरिकल पूछा जाएगा आपसे। बिल्स ऑफ एक्सचेंज थ्योरी पूछा जाएगा आपसे।
पार्टीज कौन कौन से होते हैं, बिल्स ऑफ एक्सचेंज में, प्रोमिसरी नोट में कौन कौन से पार्टीज होते हैं, ठीक है। फिर नोटरी पब्लिक क्या होता है, ऑप्शंस दे के अलग अलग चीज़ें पूछी जा सकती हैं इस चैप्टर से। फिर पार्टनरशिप से थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल दोनों ही इंपॉर्टेंट है, कंसीडर करना। यहाँ पे तुम बोथ लिख सकते हो चाहो तो, पार्टनरशिप से, चेंज इन पीएसआर से भी बोथ लिख डालो, गुडविल से भी बोथ लिखना, एडमिशन से भी बोथ लिखना। सर कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं? देखो तुम्हें दे सकता है न्यू रेशियो निकालने के लिए, gaining ratio, sacrificing ratio, goodwill कितना लाया गया है, ओल्ड गुडविल वगैरह, ये सारी बातें जो होती हैं वो सारी चीज़ें तुमसे पूछी जा सकती हैं। Retirement and death of partner, dissolution of a partnership firm, तो ये हो गया आपका पार्टनरशिप से क्वेश्चन। फिर अगर हम बात करें कंपनी अकाउंट्स की, जिसमें हम सेल्स, डिबेंचर्स इन सब के बारे में पढ़ते हैं, तो वहाँ से भी क्वेश्चंस बनते हैं। और खासकर मैं आपको बताना चाहूँगा शेयर्स जैसे चैप्टर से हर साल आप प्रीवियस ईयर उठा के देख लो, न्यूमेरिकल्स यहाँ पे होते हैं। तो इस बात का भाई साहब ध्यान रखिएगा, आप फंस सकते हो इस चीज़ में। थ्योरेटिकल चीज़ें भी होती हैं कंपनी अकाउंट से, डिबेंचर से, रिडम्पशन से। अब दो एडिशनल हायर परचेज और इन्वेंट्री, ये साइड कर दो, एक्सक्लूड करके भी चल सकते हो, लेकिन एक एज पे रहने के लिए पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये रहा आपका अकाउंटिंग का सिलेबस। सिलेबस देख के यार डरना मत, आपके इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ सिलेबस को कंपाइल किया गया है और कुछ टॉपिक्स आपके बीकॉम से भी उठाए गए। अब कुछ स्टूडेंट के माइंड में आएगा सर ये तो पूरी तरह से इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का हम तो आराम से कर लेंगे। बिल्कुल भाई साहब कर सकते हो, इसमें कोई भी दो राय नहीं है, लेकिन इसमें जो क्वेश्चंस पैटर्न होते हैं वो हर साल कुछ ना कुछ चेंजेस आती रहती हैं। अगर तुम ट्वेल्थ के लेवल पे लेकर चल रहे हो तो मेरा सजेशन रहेगा खुद को थोड़ा सा अपग्रेड करने की इसमें कोशिश करना, अगर तुम सेल्फ स्टडी कर रहे हो। और जिन स्टूडेंट्स ने कोर्स ले रखा है तो आप तो निश्चिंत रहना, मैं आपको इसमें हर एक चीज़ कंप्लीट तरीके से करवाऊंगा, हर एक वीडियो लेक्चर्स में आपको डिटेल एस्पेक्ट के थ्रू पढ़ाया जाएगा। सो, अगर आप चाहो तो आप हमारे डिटेल कोर्स में जुड़ सकते हो BHU B.COM entrance के लिए। उसमें आपको हर एक चीज़ अच्छे तरीके से करवाया जाएगा, लाइव प्लस रिकॉर्डेड लेक्चर्स होंगे, स्टडी मटेरियल आपके घर तक पहुंचाया जाएगा, इंस्टेंट डाउट सॉल्विंग फीचर यहाँ पे दी गई है, एमसीक्यूज मिलेंगे जिससे आप एक एज पे रह पाओ, और Pro Test Series है, ठीक है भाई साहब, Pro Test Series जो लोग अलग से मिलता है वो इसमें मैंने सब कुछ इंटीग्रेट कर डाला है, और वो भी नॉमिनल प्राइस पे। मेजर यूनिवर्सिटीज़ कवर है, कौन कौन से यूनिवर्सिटीज़ कवर है, फ्यूचर में अगर CUCET आता है तो भी इस सब्सक्रिप्शन के थ्रू आपका प्रिपरेशन हो जाएगा। और स्टडी मटेरियल कुछ हमारा ऐसा दिखता है, आप चाहो तो देख सकते हो। अभी फिलहाल मेरे पास आसपास हार्ड कॉपी नहीं है, तो मैं वो भी तुम्हें दिखा देता। प्रिंटेड बेस्ट क्वालिटी मटेरियल है और बेस्ट डिलीवरी पार्टनर के थ्रू आपके डोर स्टेप पे विद इन फोर टू सेवन डेज में आपके घर तक ये पहुंचा दिया जाएगा। तो अगर आपको इसमें ऐड होना है तो यहाँ पे जो नंबर दिख रहा है 8102043143, उस पर कॉल कर सकते हो, ठीक है। नहीं कॉल करना है अगर डाउट क्लियर है सारे चीज़, तो डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक दिया गया है कोर्स का, वहाँ पर जाकर परचेज कर सकते हो, ठीक है। और कोई भी डाउट है तो इस नंबर पे कांटेक्ट करो, हर एक प्रोग्राम जो प्रॉब्लम्स होते हैं तुम्हारे कोर्स के रिगार्डिंग वो सब कुछ क्लियर कर दिए जाएंगे। सो, अकाउंटिंग का मैंने सिलेबस तुम्हें बता दिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सब्जेक्ट के सिलेबस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।